रुद्रप्रयाग में AIDS के कहर से लोगों में दहशत है। लाइलाज बीमारी से पीड़ित मरीजों की संख्या दिन प्रतिदिन लगातार बढ़ती जा रही है, जो एक चिंता का विषय है। यहां 2 साल के भीतर AIDS से पीड़ित मरीजों की संख्या में भारी वृद्धि हुई है। 2 साल पहले मरीजों की संख्या 50 तक थी, लेकिन 2 साल में ये संख्या 91 तक पहुंच चुकी है। जिले में कई मरीज ऐसे भी हैं जो अपना इलाज बाहरी अस्पतालों में करा रहे हैं। AIDS पीड़ित मरीजों की अधिक संख्या महिलाओं की है। ये बीमारी 17 साल के किशोरों से शुरू होकर 60 साल तक के बुजुर्गों में फैली हुई है। वहीं लगातार बढ़ रही इस बीमारी पर SCMO doctor SK Jha ने भी चिंता जताई है। उन्होंने बताया कि नियमित रूप से दवाई का उपयोग नहीं करने पर परेशानी हो सकती है।
जो है ऐसी बीमारी है कि जिसमें लाइफ एक्सपेक्टेंसी वगैरह घट जाती है, तो ये AIDS को कंट्रोल करने के लिए एक नाको प्रोग्राम चलाती है, जिसमें दवाइयाँ और सारी जांचें फ्री ऑफ कॉस्ट करवाती हैं। जो पेशेंट हम लोग HIV के लिए हम लोग टेस्ट करवाते हैं, मॉर्निंग टेस्ट कराते हैं, उसके लिए हमारे तीनों ब्लॉक में ICTC centre है। ICTC centre के थ्रू हम लोग HIV test कराते हैं, काउंसलिंग करते हैं और उसके बाद यदि इस टाइप के पॉजिटिव आते हैं तो हम लोग CD4 count करवाते हैं। CD4 count से फिर डिसीजन लेते हैं उनके दवा का क्या स्टेटस है, दवा कैसे चलानी है, कितना दिन चलानी है, क्या क्या चलानी है। इसके अलावा जो AIDS वाले पेशेंट हैं उनकी इम्यूनिटी चूँकि कम हो जाती है, तो उस पेशेंट को हम लोग हाई रिस्क में रखते हुए उनको शुगर की जांच, इसके अलावा हम लोग स्पुटम चेस्ट एक्सरे करा करके टीबी को भी पता करने की कोशिश करते हैं कि कहीं उनको टीबी या फिर शुगर या और कोई बीमारियाँ तो नहीं लग गई है, तो उसका भी इलाज 100% फ्री ऑफ कॉस्ट गवर्नमेंट के द्वारा करवाया जाता है।
इनकी पहचान गुप्त रखी जाती है कि यार कितना समय तक ये लोग जी पाते हैं।
अच्छा, दवाई के बाद अच्छा लाइफ एक्सपेक्टेंसी हो जाती है और अच्छा लाइफ जी पाते हैं, बशर्ते टाइम पर उन डायग्नोसिस हो जाए। मरीज को टाइम पर डायग्नोसिस हो जाते हैं, दवाइयाँ चालू कर जाते हैं, मरीज संयम से दवाइयाँ लेता है तो अच्छा रिजल्ट है।
पहाड़ में हालात कितने गंभीर हैं, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि AIDS रोगियों में 17 से 18 साल के युवा भी शामिल हैं। स्वास्थ्य अधिकारी भी इससे चिंतित हैं। हालांकि लगातार विभाग की तरफ से मरीजों को समय पर दवाइयां उपलब्ध कराई जा रही हैं, पर इसके लिए लोगों को भी जागरूक होने की जरूरत है। समय पर दवाइयां लेने से AIDS जैसी गंभीर बीमारी का खतरा टल सकता है। वहीं सरकारी अस्पतालों में AIDS और HIV की जांच और मुफ्त इलाज की सुविधा उपलब्ध है। पंजाब केसरी टीवी के लिए रुद्रप्रयाग से भूपेंद्र भंडारी की रिपोर्ट।